डॉक्टर रिशिकेश मेना लिखते हैं आरक्षन की वज़े से ही देश बरबाद हुआ है यदि आप मानते हैं कि आरक्षन की वज़े से ही देश बरबाद हुआ है तो फिर ये पोस्ट सिर्फ आपके लिए ही है जरूर पढ़े लशकर भी तुम्हारा है सरदार भी तुम्हारा है तुम जूट को सच लिख दो अख़बार भी तुम्हारा है तुम जो कहो वो सच हम जो कहें वो जूट मुल्क में नफरत का ऐसा तुफान मचा डाला है कुछ बुद्धिमान बोलते हैं कि आरक्षन ने देश को बरबाद कर अब आब बताईए कि देश आजाद होने के बाद 14 वेक्ती देश के राश्टरपती बने। लोग ऐसे बड़े कार्पुरेट घरानों के व्यवसाई है जो देश की अर्थ विवस्था को प्रभावित कर सकते हैं। अब आब बताईए देश को बरबाद कौन कर रहा है। अगर संभावित ब्लैक मनी वालों की लिस्ट देखे तो कोई आरक्षन वाला नजर नहीं देश को बरबाद कौन कर रहा है। जितने लोग बैंकों का रूपिया हजम करके बैठे हैं या भाग गए उनमें कितने आरक्षन वाले हैं। शायद कोई नहीं। तो फिर देश को बरबाद कौन कर रहा है। बड़े-बड़े ठेकेदार जो सरकारी ठेके लेते हैं। रिजर्व केटिगरी के लोगों का नहीं है। सारे नाम जेनरल के हैं। फिर भी कुछ बेवकुफ कहते हैं कि देश को रिजर्वेशन वाले बरबाद कर रहे हैं। सच में इस से बड़ा जोक कोई और हो ही नहीं सकता। सभी घोटाले के आरक्षन प्राप्त लोगों ने किये हैं। बताएंगे इसमें किसी दलित का नाम कब तक बेवकुफ बनाते रहोगे। और हाँ, फिर भी हम लोग अपने हुनर और काबिलियत से थोड़ा सा आरक्षन का सहारा पाकर क्या काम्याब होने लगे। आपके पे हवा न हो जाए तो कहना। और यदि कुछ तथा कथित उच्वर्क के लोग ये कहते हैं कि वो किसी से भिद्भाव नहीं करते तो उनसे एक ही सवाल है। जातियां खत्म करने को तयार हैं अगर नहीं तो फिर मान लीजिए अभी आरक्षन खत्म नहीं होना चाहिए। निवेदन एवं आग रहें। समस्त S.C.S.T. समाज आपको सिर्फ 10 लोगों को ये मैसेज फारवड करना है और वो 10 लोग भी दूसरे 10 लोगों को मैसेज फारवड करें। इस प्रकार वन इस इक्वल टू 10 परसंस ये 10 लोग अन दस लोगों को मैसेज करेंगे और इस प्रकार बस आपको तो एक कड़ी जोड़ी है देखते ही देखते पुरा देश जोड़ जाएगा।